बच्चों आज हम करेंगे 2D geometric transformation के अंदर टॉपिक है हमारे पास होमोजीनियस कोऑर्डिनेट्स। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और न्यूमेरिकल ज्यादातर आपके इसी सेक्शन या इसी पार्ट से आते हैं, तो ध्यान से समझेंगे। देखो होमोजीनियस कोऑर्डिनेट्स क्या कहता है, ये एक सॉल्यूशन लेके आया था जो हमारे साथ पिछले जो हमने तीन ट्रांसफॉर्मेशन की थी, ट्रांसलेशन देन रोटेशन और स्केलिंग की थी, वहां पे वो कहता है कि मान लो कि भाई क्या प्रॉब्लम है, जैसे मान लो कि एक हमारे पास ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ठीक है। ये कहता है कि मान लो कि एक ऑब्जेक्ट है मेरे पास ऐसे, आपको उसको बोला गया कि पहले आप इसको ट्रांसलेट करो, कुछ बता दिया जाएगा कि इतनी एक्स डायरेक्शन में इतना वाई डायरेक्शन में, देन आपको बोलता है कि फिर आप इसकी स्केलिंग करो कि भाई आपको इतना एनलार्ज करना है एक्स और वाई इसमें स्केलिंग फैक्टर से। देन आपको बोलता है कि इसको रोटेट करो, कुछ डिग्री एंगल बोल दिया जाएगा। फिर कहता है इसको दोबारा से ट्रांसलेट करो, फिर बोला जाता है कि फिर इसको रोटेट करो। मतलब ये करने के बाद जो आपको जो मेरे पास कोऑर्डिनेट्स आएंगे नहीं, वो बताओ कि ऑब्जेक्ट कहाँ पे कोऑर्डिनेट्स क्या है। तो यहाँ पे क्या है, ये कहता है कि भाई होमोजीनियस कोऑर्डिनेट ये करने के लिए आपको इस सीक्वेंस से गुजरना पड़ेगा, जो काफी क्या है एक इनकन्वीनियंट सॉल्यूशन है हमारे पास, जो इनकन्वीनियंट वे है बेसिकली। कह रहा एक सॉल्यूशन ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे को क्या बोले गए हो इस ऑब्जेक्ट के कोऑर्डिनेट जो स्टार्टिंग के वो हो, और मैं सीधा क्या करूं एक ऐसी इक्वेशन बनाऊं कि ये एक ऐसी मैट्रिक्स बनाऊं, सिंपल मैं उस मैट्रिक्स के अंदर उसको डालूंगा, नए कोऑर्डिनेट बना लूंगा जो मेरे निकलेंगे। तो होमोजीनियस कोऑर्डिनेट ने हमें वही सिस्टम दिया कि कहता है कि पुराने कोऑर्डिनेट्स जो पहले ऑब्जेक्ट जहां पड़ा वो उठाओ और सीधा हमारी इक्वेशन के अंदर डालो, हमारे पास सीधा सॉल्यूशन आ जाएगा। तो ये कहता है कि उसको करने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा कि जितने भी हमारे पास ट्रांसलेशन, रोटेशन एंड स्केलिंग थी, इन सब के अंदर जो भी मैट्रिक्स थी हमें इनको क्या करना है, थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स में कन्वर्ट करना है, देन हम इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। कैसे, देखो जैसे इसने कहा कि अब हमें होमोजीनियस कोऑर्डिनेट्स बनाने और ट्रांसलेशन के, तो उसको थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स में कैसे बनाएंगे, तो जो हमारी ट्रांसलेशन जो हमारे पास मैट्रिक्स होती थी, ठीक है जी, वो क्या होती थी, टी एक्स टी वाई होती थी, इसको थ्री बाय थ्री में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसको थ्री बाय थ्री में हम ऐसे कन्वर्ट करेंगे, टी एक्स टी वाई वो नीचे बॉटम पे आ जाएंगे, बाकी हॉरिजॉन्टल ये जो होती है हमारी डायगोनल जो होती है सॉरी, इसमें वन वन आ जाएगा, बाकी सब जीरो। तो इसका जो आंसर आएगा वो सेम ही आएगा, ठीक है, इसको वो चेंज नहीं कर रहा, इसका आंसर मल्टीप्लीकेशन में सेम ही आएगा। देन इसको देखो, जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे न्यू कोऑर्डिनेट्स के लिए, तो पुराने कोऑर्डिनेट्स को हम को भी थ्री में कर रहे हैं, एक्स वाई था पहले साथ में वन लगा दिया, जब इसको और इसको, इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, सेम वही मैट्रिक्स आ जाएगी। बट ये क्या इजी करने का तरीका है।
आगे अगर हमें रोटेशन के लिए करना तो उसको थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स में कैसे करेंगे, ये चार तो हमारे पास थे cos theta sine theta minus sine theta cos theta, ठीक है। यहाँ पे इसको क्या किया, डायगोनल में हम उसको वन कर देते तो वन पहले तो ये यूज ही हो गया, तो यहाँ पे वन आ गया, बाकी सब जीरो, ठीक है जी, थ्री इंटू थ्री में हो गया। देन इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे रोटेशन वाली में तो हमारे पास क्या होगी, एक्स वाई वन हम इसलिए लेके चल रहे हैं कि जब मल्टीप्लाई होगा तो कुछ नहीं रिजल्ट देगा, सिर्फ वन देगा, तो वो क्या है हमारे पास वन मैट्रिक्स हो जाएगी। इसको लिया, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो देखो एक्स डैश की वैल्यू क्या आएगी, एक्स कोस थीटा माइनस में वाई साइन थीटा, यही आती थी वहां पे भी। और वाई डैश की वैल्यू आपके पास क्या आती थी, एक्स साइन थीटा प्लस में वाई कोस थीटा, ठीक है, वन का वन रह गया सेम, तो हमारे पास आंसर वही आना है। सेम इसको थ्री इंटू थ्री में स्केलिंग वाले को कैसे करेंगे, ये कहता है कि इसको देखो जो स्केलिंग फैक्टर है एक्स वाई जीरो जीरो ये था पहले, बाकी क्या करें डायगोनल वाले में वन लगाएंगे, बाकी जगह जीरो, ठीक है। अब इसी को उठा के किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो हमारे पुराने कोऑर्डिनेट थे एक्स वाई वन से, और आंसर हमारे पास वही आएगा। जब इसको आप सॉल्व करोगे यही चीज आने वाली है। तो ये कहता है कि होमोजीनियस कोऑर्डिनेट में भाई हमें इतनी सारी ट्रांसलेशन ट्रांसफॉर्मेशन करनी है, हम सिंपल एक ही करेंगे, बट पहले हमें इसको थ्री इंटू थ्री में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब देखो ये क्या कहेगा कि भैया जब आपको ऐसे करना है तो कैसे करेंगे। अब हम सिंपल क्या करेंगे, ट्रांसलेशन लेनी है पहले, देखो ट्रांसलेशन वाली है तो ये लेंगे, ठीक है। देन उसको देखो टी ये वाली ले लेंगे डॉट, फिर मेरे को स्केलिंग करनी है तो स्केलिंग वाली क्या है, ये वाली है, इसका एस ले लेंगे, हमें मल्टीप्लीकेशन में करना है, ठीक है, डॉट एस। फिर रोटेशन लेनी है तो रोटेशन वाली मैट्रिक्स ये है, ये लिख लो, ठीक है जी। देन ट्रांसलेशन करनी है दोबारा से, ट्रांसलेशन कर लो। देन रोटेशन करनी है, <clears throat> रोटेशन कर लो, ठीक है जी। ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन फैक्टर हो जाएगा। इसको हम किसके साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जो मेरे पुराने कोऑर्डिनेट है पी, ठीक है, और जो नया क्या मिलेगा, पी डैश मिल जाएगा हमें। तो ये इस तरीके से आपकी क्या हो जाएगी, जो मल्टीपल ट्रांसफॉर्मेशन होती है कि मैट्रिक्स से आप निकालोगे और सीधा इसके अंदर वैल्यू डालो और आंसर आ जाएगा। इसको चाहे अलग से कैलकुलेट कर लो, जैसे मर्जी करना हो, सीधा कि ट्रांसलेशन सॉरी ट्रांसफॉर्मेशन से एक ही मैट्रिक्स से आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगली वीडियो में मैं अभी, मुझे पता है थोड़ा सा कई बच्चों को माइंड में डाउट रहेगा, अगली वीडियो में क्या कर रहा हूँ कि मैं तीन से चार न्यूमेरिकल के करके वीडियो में डिस्कस करूंगा, ताकि इसका जो बेस है वो बनता जाए और जब न्यूमेरिकल पेपर में आए तो आप उसको अच्छे से हैंडल कर सको, ठीक है। बट मैट्रिक्स की तैयारी आप कर लेना अच्छे से, तभी आप इनके न्यूमेरिकल को अच्छे से सॉल्व कर सकोगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you.